दोस्तों स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। मार्केट का एनालिसिस करेंगे दोस्तों सोमवार के लिए, मंडे के लिए। मंडे मार्केट खुलने वाला है, आ, दो दिन की छुट्टी और तारीख होगी उस दिन सेवन्थ ऑफ अक्टूबर। ठीक है, बहुत ही दिनों बाद कुछ आ, क्या कहते हैं, काफ़ी हफ्तों बाद एक ऐसी वीकली कैंडल हमको दिखी है जिसमें बियर <laughs> ने डोमिनेट डोमिनेट किया है। मेरे ख्याल में ऐसी वीक ये वैसी वीकली कैंडल पूरे 2024 में आपको नहीं दिखेगी जिसकी इतनी बॉडी हो, जिसका इतना आ, क्या कहते हैं नंबर परसेंटेज वाइज जो सेलिंग है। ठीक है, चलिए अब मंडे को क्या देखने को मिल सकता है, ये जो आप यहाँ पे चार्ट देख रहे हैं इसी प्रकार से कुछ कल हमारी प्रिडिक्शन थी, ये आप देखेंगे यहाँ पे और डेली चार्ट में लगाता हूँ। ठीक है, ये रहा, ये कि शायद हमें nifty जो है पच्चीस हज़ार पचास तक कुछ देखने को मिलेगा। और ये आप देखेंगे यहाँ पे क्या कहते हैं, कल हमारा डिस्कशन यही था। ठीक है, यहाँ से ये नीचे की तरफ शायद हमें इस लेवल तक आता हुआ दिख सकता है। अब दोस्तों एनालिसिस यहाँ से जो होने वाला है स्किप मत करिएगा, कुछ आप मिस करेंगे। वीकली चार्ट को भी हम पहली बार आ, मतलब स्टडी करेंगे, वहाँ से क्या हमको दिख रहा है, क्योंकि आज फ्राइडे है भैया, है ना, और चीज़ें जो हैं कुछ बदली हैं एंड आगे आने वाला टाइम जो है अभी उसके हिसाब से क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं। ठीक है, चलिए उसे शुरू करने से पहले एक बार को देख लीजिए Disclaimer. दोस्तों ये जरूर देखना है, मैंडेटरी है, अनिवार्य है, क्योंकि मैं अपनी पर्सनल नॉलेज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप उससे अगर मैच करता है आपका व्यू भी तो बहुत बढ़िया बात है, अदरवाइज़ आप अपने प्रॉफिट एंड लॉस के खुद जिम्मेवार हैं। ट्रेडिंग करने से पहले किसी फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर लीजिए। ठीक है, तो आप यहाँ देखेंगे दोस्तों तो ये जो ट्रेंड चल रहा था इस जगह से, इस ट्रेंड का ब्रेकडाउन आया है। ठीक है, ये ट्रेंड जो चल रहा था वो इस चैनल के अंदर चल रहा था एंड ये स्टार्ट हुआ था आपका अप्रैल से। तो अप्रैल से लेके अक्टूबर तक ये एक पूरा का पूरा एक वेव पैटर्न था। ठीक है, अब इसमें एक आपको वीकली रेड कैंडल बनी है, बहुत बढ़िया एक रेड कैंडल। अब ध्यान से देखिएगा, मेरी बात तो, बात को ध्यान से सुनिएगा। ठीक है, 2024 को अगर हम पकड़ें, ठीक है, मोटा मोटा, तो आपको वीकली कैंडल बहुत ही कम दिखेंगी। जैसे ये कुछ दिखेंगी दो, ठीक है, एक ये दिखेगी, ठीक है, दो ये दिखेंगी छोटी छोटी सी, फिर एक ये दिखेगी, एक ये दिखेगी, ये तो न्यूट्रल टाइप है, ये भी न्यूट्रल टाइप कुछ ऐसा सही है, एक आपको ये दिखेगी, ठीक है, और ये है दो। तो सिर्फ यही है इस 2024 में जहाँ पे कुछ मार्केट में सेलिंग आपको दिख, दिखी है कि हाँ यार दो तीन दिन के लिए पुट ले लिया, चार दिन के लिए पुट ले लिया, कुछ पैसा बना, तो ये ये वही टाइम है बस, एक ये वाला टाइम। ठीक है, होता क्या है, दूसरी वीकली कैंडल इसके नीचे ट्रेडिंग भी करके वो फटाक से इसके ऊपर आके क्लोज कर जाती है।
अब तक 2024 में यही होता है। तो क्या यही होगा? सवाल नंबर वन, ठीक है। और या फिर जिस भैया क्वांटम से, और क्या वॉलेटिलिटी थी यार आज, मतलब पाँच पाँच दस दस मिनट में सौ पॉइंट ऊपर सौ पॉइंट नीचे, ठीक है। उम्मीद है आपको यहाँ से बेनिफिट मिला होगा दोस्तों टेलीग्राम से, जो चीज़ मैंने आपके साथ शेयर की थी कि जो लेवल इम्पोर्टेंट थे, ठीक है, 225 के ऊपर बाई साइड में रहिए एंड 220 ये 25225 इस नंबर के ऊपर बाई साइड में रहिए। आपने इस नंबर के बाद चौबीस चार सौ सत्तर प्लस तक देखा है nifty को, ठीक है। वहाँ से नहीं मैं कहता कि वहाँ से शॉप सेल किया जा सकता है, ठीक है। इसके नीचे 25175 के नीचे बेयरिश, अच्छा ये डॉट मैंने गलत लगा दिए, ग्रीन यहाँ लगाना था, ठीक है, <laughs> रेड नीचे लगाना था। तो 25175 के नीचे अच्छा खासा मार्केट सेल में, यहाँ मैंने आपको बता दिया था कि सेल किया जा सकता है, ठीक है। 25175 सेलिंग कैंडिडेट है 24960, I think 2496 कुछ के आसपास nifty आ भी गया था। दो सौ ढाई सौ पॉइंट नीचे की तरफ भी मार्केट हमें पकड़ने को दिखा है। एंड लाल पैथ लैब बढ़िया रहेगा भाई, मुझे तो लाल पैथ लैब 3-4 दिन के लिए अच्छा लगता है ये स्टॉक, ठीक है। इसका भी चार्ट एनालिसिस हम यहाँ पे कर लेंगे। अब यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों दो चीज़ इंपॉर्टेंट है। पहला, आपको वीकली कैंडल जो है वो एक रेड कलर की देखने को मिली है, ठीक है, और जो लोवेस्ट क्लोजिंग है वो फ्राइडे को देखने को मिली है। तो ये जो लो बनाया ये शायद आपका नेक्स्ट फ्राइडे तक ब्रेक होना चाहिए, 80 टू 90% चांसेस है इस चीज़ की। पूरे वीक की जो लोवेस्ट क्लोजिंग है वो आज ही देखने को मिली है फ्राइडे को, ठीक है, और लोवेस्ट प्राइस भी आज ही देखने को मिला है फ्राइडे को, ठीक है। तो क्या ये लो टूटेगा, कैसे टूटेगा? देखिए सबसे बड़ा जो रेजिस्टेंस रहेगा जहां पे आज इसने आप देखेंगे ये जो चैनल है, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर दूं, इसकी जो बॉडी है ना, हाँ इसको थोड़ा मोटा करना पड़ेगा। ये इस चैनल के अंदर ये जो चैनल है, आज भी आप देखेंगे डॉट इसी को छू के वहां से सेलिंग आई है। तो ये जो है ना ये, अब ये इससे बड़ा रेजिस्टेंस भाई nifty में कुछ नहीं है। अब जब भी ये ऊपर जाएगा, ये जो अपवर्ड राइजिंग चैनल है, ठीक है, अपवर्ड राइजिंग चैनल है, ये सबसे बड़ा रेजिस्टेंस, ठीक है। और इस लेवल के नीचे ये जो लो बनाया आज, अब जो मैं बोलने जा रहा हूँ मेन चीज है, ये लो जो बना है two four nine double six के आसपास शायद एक लो बना है, टू फोर नाइन सिक्स जो भी है, ये जो लो, इस लो के नीचे अगर ट्रेडिंग होती है मतलब इस लो को तोड़ के Nifty Monday ओब्लिक ट्यूसडे इसके नीचे जाके ट्रेड करनी या वेट जब भी नेक्स्ट वीक में जब भी ये चीज़ अगर देखने को मिलती है तो जो आपका टारगेट है, ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए, ये जो ये फिर मौके बार बार नहीं आते, ये आपका टारगेट है, ठीक है, two four two six seven के आसपास, मतलब मोटा मोटा चौबीस हज़ार दो सौ पचास से लेके चौबीस हज़ार तीन सौ पोजिशनल, पोजिशनल, ठीक है। और टी वन क्या होगा? टी वन होगा यहाँ से लेके यहाँ तक का हाफ, ठीक है। ये नंबर कौन सा है वो देख लेते हैं हम। It is two five four four zero, जहाँ से ये टूटा है, ठीक है, two five four four zero and two four two five zero, ठीक है। तो वन ज़ीरो नाइन, ठीक है, two divided by two, six forty five, ठीक है। तो चौबीस हज़ार आठ सौ के आसपास आपका पहला टारगेट निकल के आता है, चौबीस हज़ार आठ सौ के आसपास। तैयार रहिए, ये नंबर के नीचे टूटता है तो ये जो चौड़ाई है ना इस चैनल की, ये आपका टारगेट निकल के आता है, ठीक है। देखिए ये पिछले चार साल में चौथा ट्रेंड है जो मार्केट ने पकड़ा था, ये मैं आपको दो बार बता भी चुका हूँ। ये देखिए पहला तो ट्रेंड यही था, ये सेवन फाइव डबल वन से शुरुआत हुई थी, ये यहाँ, ठीक है। फिर दूसरा जो मार्केट ने ट्रेंड पकड़ा था वो ये पकड़ा था, ठीक है। और जो तीसरा ट्रेंड मार्केट ने पकड़ा था वो उसने ये पकड़ा था, ठीक है, ये। तो ये पहली वेव है, ये सेकंड करेक्टिव वेव है, अपवर्ड अपवर्ड राइजिंग वेव है, और ये तो बहुत खड़ी वाली वेव। तो अगर अब ये नीचे नया ट्रेंड शुरू कर रहा है करेक्टिव, तो आप ये देखिए इसकी जो ये इस चैनल के अंदर नेक्स्ट वीक के अंदर एंट्री नहीं होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट वीक के अंदर इसकी इस चैनल के अंदर एंट्री नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये वाली जो कैंडल है ये ब्रेकडाउन को दिखा रही है। नेक्स्ट जो कैंडल होगी जो इसके नीचे क्लोज करेगी, ठीक है, जो इसके नीचे, इसको हटाता हूं मैं, इसके नीचे जो ट्रेड करेगी, ठीक है, वो कंफर्म करेगी ब्रेकडाउन को, ठीक है। और एटलीस्ट फिर हम इस यहाँ तक जाएंगे। इसको भी चैनल को बड़ा करने का टाइम आ गया है ऐसे करके। इस लाइन को छूने के लिए आप जा रहे हो और ये वाली लाइन, और इसके अंदर घुस गया अगर nifty, तो ये वाला जो चैनल है, तो फिर वो नीचे भी इसको छूने के लिए आएगा। बट वो ये बहुत बाद की बात है। फिलहाल ये याद रखिएगा, ये लो ब्रेक होते ही आपका पोजिशनल टारगेट, ठीक है, चौबीस हज़ार दो सौ पचास से लेके मतलब चौबीस हज़ार तीन सौ के बीच में निकल के आता है। तो this is this scenario number one जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। मैं दोबारा डेली चार्ट पे चलता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमें देखने को मिल सकता है बिलो दिस, आज के लो के नीचे बिंदास सेल साइड में बैठ जाना 25,025 का एसएल लेके। ये नंबर ट्रिगर भी हो जाए ना, ये लो ब्रेक करने के बाद अगर ये नंबर ट्रिगर भी हो जाए, एसएल ले लीजिए पिछहत्तर पॉइंट के आस, साठ पॉइंट के आसपास का आपको एसएल दे रहा हूँ, और नीचे टारगेट चार सौ पाँच सौ पॉइंट बिलो, ठीक है। इस, इसको जो है दिमाग में रखना है, ठीक है, इस चीज़ को नोट कर लीजिए। नाउ सिनेरियो नंबर टू, ये ऊपर खुलता है और ऊपर की तरफ चल पड़ता है, तो ऊपर की तरफ आप इंट्राडे में बाय कर सकते हैं। मेरी बात नोट कर लीजिए, मैं जो बोल रहा हूँ वो इंट्राडे बोल रहा हूँ अब, ठीक है। इंट्राडे बाय कर सकते हैं आप, पर वो बाय बनेगा आपका भैया two five two two five के ऊपर बनेगा, यहाँ से 200 पॉइंट ऊपर बनेगा, क्योंकि मार्केट ने जो ये किया है, मार्केट फिलहाल एक शॉर्ट टर्म बेस पे सेल ऑन राइज के कैंडिडेट है, वो सेल ऑन राइज का कैंडिडेट है। आप उसको बाय मत सोचिए कि भाई तेजी है तो मैं बाय कर लूं। बाय वो इंट्राडे में बनेगा, कब बनेगा? 25,225 के ऊपर बनेगा। ये नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, ठीक है। जब तक nifty 25,175 इस नंबर के नीचे है भाई, वो सेल का कैंडिडेट है नेक्स्ट वीक के लिए, सेल का कैंडिडेट नेक्स्ट वीक के लिए, जो टेलीग्राम पे मैंने लिखा हुआ है वो, ठीक है। टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए इतनी इंपॉर्टेंट बातें हैं, अब फिर भी लोग स्किप करके देखेंगे तो भाई कैसे पता लगेगा, ठीक है। और फिर जो उनके दिमाग में चल रहा होता है वो एनालिसिस बना लेते हैं अपनी तरफ से, मैं नंबर जो लिख रहा हूँ उसको नोट नहीं करेंगे, ठीक है। तो फॉर नेक्स्ट वीक For next week two five one seven five, ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके नीचे nifty है तो जो भी राइज हो रहा है वो सेलिंग का लिए ही है, वो सेल ऑन राइज की श्रेणी में है, ठीक है। अच्छा, बाय कर सकते हैं आप अगर nifty two five two two five के ऊपर चल पड़ता है, सेम जो मैंने आज टेलीग्राम पे शेयर किया, इसके ऊपर चल पड़ता है, फिर आप बाय कीजिए एंड देखते हैं फिर हमें क्लोजिंग कहाँ मिलती है। क्योंकि घर में अगर कॉल लेके जाना है तो nifty चाहिए हमें पच्चीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस के ऊपर। फिलहाल जो लेवल ब्रेक हुए हैं, फिलहाल जो नंबर हमारे पास दोस्तों, हमारे नंबर है, नंबर पे ट्रेडिंग होती है, ठीक है। जब तक इस नंबर के ऊपर nifty ग्रीन कलर की कैंडल से क्लोज नहीं कर देता, कॉल को घर में लेके नहीं जाना है, सिंपल, इतना सा आप जो है याद रखिए। और इस नंबर के नीचे ट्रेड करें, कहीं भी क्लोज करें, घर में आप पुट लेके जाइए, पुट लेके जाइए आप घर में, ठीक है। तो उम्मीद है, क्योंकि देखिए जब तक ये इस चैनल के अंदर घुस के यहाँ ग्रीन कैंडल के साथ क्लोज नहीं करता ना, ठीक है, तो आप ये, हम ये नहीं कह सकते कि भाई अब तेजी हो जाएगी कल। ऐसे तो कभी भी ऊपर खुल सकता है, गैप अप खुल सकता है, मुझे तो लग रहा है मंडे को गैप अप खुलेगा। पर ये जो आकलन है, ये जो अंदाजा लगाना है, ये जो करके जाना है, ये सिर्फ एक सट्टा बाजारी है, सट्टा खेलना हो गया, ठीक है, कि तेजी लग रही है मंदी। आपको कोई ना कोई तो भाई फॉर्मूला, कोई ना कोई तो ऐसा मेथड, कोई ना कोई तो ऐसे रूल्स प्रोटोकॉल बनाने पड़ेंगे ना, तभी तो आप नॉइज को काटोगे, ठीक है। तो भाई कॉल लेके जाना है, मेरा तो सबसे पहला रूल है मुझे कैंडल ही उस दिन की ग्रीन चाहिए, है ना। तो ऐसे करके आप जब दस बार में से सात बार सही होते हो, तब होता है कि आप एक मेथड पे ट्रेडिंग कर रहे हो, वो आदमी टिकता है, ठीक है। उम्मीद आपको समझ में आ गया होगा। तो कॉल तो भैया जब ही लेके जानी है जब इसके ऊपर जाके क्लोज कर दे, और इसके ऊपर जाके जब ही क्लोज करेगा जब two five five two five इस नंबर के ऊपर ग्रीन कैंडल के साथ क्लोज करे, ठीक है। और सेल में बने रहिए आप जब तक nifty two five one seven five के नीचे है, ठीक है। इंट्राडे का बाई एक्टिव हो जाएगा जो आज का नंबर था पच्चीस हजार दो सौ पच्चीस के ऊपर। उम्मीद है आपको काफी चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। और एनालिसिस अच्छा लग रहा हो तो लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों मार्केट nifty. अब आ जाते हैं bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty, bank Nifty. Bank Nifty की वीकली कैंडल भी अपने लगभग यहाँ पे सपोर्ट के आसपास ही है दोस्तों वैसे तो ये, ठीक है। इन ये जो एरियाज है ना, ये अब ये इन लाइन को नीचे छूने के लिए आ सकता है। देखिए मैं ज़रा ड्रॉ करता हूँ अच्छे तरीके से।
ये। हम्म ठीक है। तो any closing now below this, ये दिख रहा होगा आपको यहाँ पे, ठीक है, इस प्रकार की कोई आपको कैंडल जो है मिल जाती है यहाँ पे क्लोज होते हुए, मतलब कि इक्यावन हज़ार तीन सौ के नीचे, तो ये गेट ओपन कर देगी यहाँ तक का, ठीक है, यहाँ तक का, ये आता है forty nine thousand eight hundred के आसपास, ठीक है, और fifty one thousand three hundred ये इसके नीचे ख़राब है, यहाँ पे ऐसे कुछ करके ये इस प्रकार से आता हुआ हमको दिख सकता है, ठीक है। तो banknifty दोस्तों यह तो बहुत थोड़ा ओवरसोल्ड हो गया है, तो, तो इसमें थोड़ा जंप दिख सकता है, पर मैं इसमें बाई करने की भी सलाह नहीं दूंगा भैया, ऊपर अब रेजिस्टेंस बहुत है, ठीक है। ये देखिए डेली चार्ट पे जाएंगे वहाँ समझ लगेगा आपको। अब इसमें ये जो यहाँ जो ये जो है ना ये, ये, ये तो ये ऊपर भी जाएगा या यहाँ फंसा रहेगा, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। वैसे तो नियम कायदे से इसको ऐसे ही जाना चाहिए, ऐसे यहाँ पे कुछ करके खिचड़ी इसको ब्रेक डाउन देना चाहिए इस प्रकार से, ठीक है। ये लाइन इधर आके कहीं पर रेस्ट करना चाहिए। देखते हैं दोस्तों ये हमें सीन सिनेरियो देखने को मिलता है कि नहीं, ए बी सी इस प्रकार से कुछ, एंड यहाँ से ब्रेक डाउन ये, ये वेव बनने के पूरे पूरे चांसेस हैं ये पैटर्न, ठीक है। ऊपर की तरफ अवॉइड करिए इसको, ऊपर भैया बहुत रेजिस्टेंस है, ठीक है। banknifty में सेलिंग जहाँ से कहाँ से देखने को मिलती है वहाँ से सेलिंग का, अ, सौदा लिया जाएगा, ठीक है। तो फिलहाल तो यही है भाई banknifty nifty, ठीक है। फ्राइडे आज के लो ये टूटते हुए दिखें किसी भी स्टॉक में कहीं पर भी, वो स्टॉक ठोकना है आपको नेक्स्ट वीक में, बस सिंपल, ठीक है। चलिए लाल पैतलब आपके साथ डिस्कस किया था मैं, या चलिए स्टॉक में और भी देख लूँगा दो चार, अ, इकट्ठे एक वीडियो बना दूंगा। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही, उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.